नया कानून आया है, नय नियम लागू हुए हैं, सरकार कानून को इस मकसद से लेकर आए कि आक्सिडेंट को रोका जा सके, लोगों को आगा किया जा सके, लेकिन ड्राइवर्स इस कानून के सीधे तौर पर खिलाफ हैं। पूरे देश प्रदेश में आप देख रहे हैं प्रदर्शन शुरू हो चुका है इस कानून के आने की बाद क्या हाल है प्रदेश में आईए इस खास पेशकश नए कानून पर क्यों मचा बवाल बताएं एक हाल कहां उग्र प्रदर्शन हुआ है कहां पंपो पर भारी भीड लगे पूरे लोगों को पेट्रोल डीजल और लपीजी जैसी चीजों की किल्लत का भी सामना करना पड़ सकता है चार तस्वीरे फिलाल आपकी टीवी स्क्रीन्स पर पहली तस्वीर खंडवा की है नए कानून की विरोध में ड्राइवरों ने प्रदर्शन किया चक्का जाम किया प्रदर्शन कारी ड्राइवरों ने सरकार से कानून वापस देनी की मांग किया और चौती तस्वीर हड़ा जले की ड्राइवरों की हड़ताल से यात्रियों को काफी परिशानी और इसी के चलते अब लगातार माहौल में इस बात का भी जिक्र हो रहा है कि पेट्रोल डीजल की किलत अगर होती है और अलग-अलग जरूरी सामानों की किलत होती है तो इसके लिए कौन जमेदार आखिर होगा क्योंकि सरकार से गोहार है तो सरकार के तरफ से अभी तक कोई भी जानकारी इस हर्टाल को लेकर या नाई कानून को वापस देने को लेकर अभी तक साजा नहीं की गई है चार तस्फीरे हम आपकी छीवी स्क्रीन्स पर दिखा रहे हैं शायद सरकार की तरफ से इतना कड़ा नहीं कि अगर हेटन रन का मामला पाया जाता है तो आपको 10 लाक रुपे का जुर्माना भरना होगा 37-7 साल की कारवास की सजा आपको होगी तो पुराना कानून क्या था उसकी भी पॉइंट आपको बता रहें शक्ती से जादा लोगों को अपने जान कड़ सता रहा है क्योंकि हेटन रन का मामला जब जब हुआ है या अगर कोई भी आक्सिडन्ट होता है तो ड्राइवर को जम्यदार मानते हो सबसे पहले उसके साथ मारपीट की जाती है इसी पॉइंट को लेकर ट्रक ड्राइवर की तरफ से हर्ताल की जा रहे है कि जब भी दो वाहनों में टकर हो रही हो भारी और मालवाहन को जम्यदार ठेराया जाता है और ड्राइवर की घटना स्तल पर अगर हालत ठीक है तो मॉब लिंचिंग की जैसी जो घटनाएं वो सामने आती है और कई बार मारपीट ड्राइवर के साथ होती है दूसरी तरफ कानून सक्त होने के चलते ट्रक ड्राइवर्स की हर्ताल तो है जमीनी स्तर पर खामयाजा भुगत रहे हैं आम लोग क्योंकि ना सिर्फ ट्रक और डंपर बल्कि कुछ ऐसी जगा भी है 36 गड़ के कुछ एलाके ऐसे भी जहां बस संचालोकों की तरफ से भी हर्ताल चुरू कर दी गए बस ड्राइवर्स भी हर्ताल पर चले गए हैं उनकी तरफ से भी कहा जा रहा है अगर किसी प्रकार की दुर्गटना होती है तो हम इतना भारी भरकम चाला नहीं भढ़ सकते हैं और हेटन रन को लेकर अगर सक्त कानून लाए जाते हैं तो जमीनों पर सड़कों पर पही इसी प्रकार से थमे रहे तो अभी एक बहुत बढ़तन सामने आया है सकती और जाधा बढ़ती हुए चलो अलग अलग जुलों में आपको अब लिये चलते हैं आपको किस प्रकार यहां पर लोग जूज रहे हैं इस समझने का प्रयास करेंगे सभी कि मितलेश गुपता इंदौर से मारसा जुड़े में वासिच्वारी खोपाल से रपोर्ट करेंगे सुशिल कोश्रे के ग्वालेर से आपको दिख रहे हुँगे पवन पठेल हैं जबलपुर से अमे रपोर्ट करेंगे वास्तो सबसे पहले आपका रुक में कर रहे हूं क्योंकि ना सिर्फ राजदानी बलकिया पूरे प्रदेश का हाल ज़रा बताईए एक जलक में कि क्या कुछ हो रहा है और आम लोग कैसे परिशान है उसे आप यह कह सकते हैं कि वो किसी भी स्टेट या देश की लाइफ लाइफ लाइन होता है क्योंकि दूद हो फल हो सबजियां हो राशन का सामान हो या फिर अनाज हो अन हो इन सब को लोगों तक पहुचाने उन मार्केट्स तक महुचाने का काम जो है वो ट्रक ड्राइवर्स ट्रक ऑपरेटर्स के द्वारा ही किया जाता है और आज वही जब एक बड़ी देश पर आपी हरताल पर हैं तो यह सारी सुविदाएं जो हैं वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित हो रही हैं और ये भी अब तस्वीरे सामने आने लगी हैं कि LPG की सप्लाइ पैट्रोल डीजल की सप्लाइ जो है वो भी अप्रभावित होने लगी है ऐसे में अगर ट्रकों के पईये रुखते हैं डंपर्स के पईये रुखते हैं तो लोगों की गाडियों के पईये भी जो हैं वो आ वो बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे और इसका सीधा असर जो है आम लोगों के बजट पर और आम लोगों के किचिन पर पड़ेगा बैरहाल राज़दानी बोपाल समय बंद्गदेश के तमाम जिलों की और कस्मों की यही तस्वीर है कि जो ट्रक ड्राइवर्स हैं और उनका कतारे बढ़ती जाती है तो इससे ट्रैफिक जाम जैसे जो इस्टिती है वो भी बन जाएगी और आम लोगों को सीधे तोर पर इससे जूजना पड़ेगा है टेंडरन मामले में जो नाय प्राउधान किये गए हैं वो इसका विरोत कर रहे हैं और साफ तोर पर ड्राइवर सामने खड़े हो गए हैं वंदिकार लॉर नाय साल के सुरवात में जब इतनी बड़ी परिशानी आम देखे तो कई बार डर भी समा जाता है कि क्योंकि सीधा आम लोगों पर जब असर पड़ने लगे तो इस्तितिव और जादा मुश्किल मितलेश की और अब रुक करेंग कि 10 साल की सजा और 7 लाक रुपे का परोधान जो सक्त कानून बनाया गया है इसे तत्काल बदल देना चाहिए क्योंकि कई बार हाथते जो होते हैं वो जान बुचके नहीं होते हैं हाथ से जो है किसी कानून बस भी हो सकते हैं लेकिन जब से यह हीट एंडर का जो नया मामल और देखें वो इन सब बातों को लेकर नीचे जो लोग इरिक्सा चलाते हैं यहां तक कि जो टू बिले चला रहे यह ड्राइबर सुन तक से बात कर रहे हैं और यह प्रावधान या कानून सी भी हमारे लिए तक सिमितने ही यह कानून तुमारे लिए हो सकता है इन दौर मे इरिक्सा को भी रोकाया जा रहा है मैजीक आटो रिक्सा सब को रोक रोक के बंद कराया जा रहा है उन्हें चलने नहीं दिया जा रहा है ठालात यह देखिए कल मागलिया डिपो पर पुलिस के साथ जुमा जटकी होती है कुछ ट्रक वहांस निकल रहे थे कुछ टैंकर नि दिखा रहा हूं देखिए किती लंबी लाइन लगी हुई है तो लोग सुबा से यहां पर खड़े हैं और तेल भराने के लिए क्योंकि इन्हें जो मैसेज मिला है कि पेट्रोल डीजल के किलत हो सकती है हलाकि जो पेट्रोल पम के या जो इसके एसोसेशन गद्यच है उनका कहना है कि परियाप्त जो तेल है वो परियाप्त है और आने वाले समय में इस्तिती बनी रहेगी कि उन्हें परियाप्त तेल मिलता रहे लेकि हरताल के हो चुकी है डाइबर्स हरताल में है अगर ट्रक नह कर दिया गया और चार्टर से 163 बस जो इंदोर से भोपाल खंडवा खरगोल तमाम अलग अलग सेरों जाती है उन बसो को भी रोग दिया गया यानि पर उसी प्रकार की कतारे कि यहां पर भी पब्लिक जो ट्रांस्पोर्ट है उनके पई थमे हुए बिल्कुल देखे गॉलेर में भी कही न कहीं अगर कहें तो जो ही टेंडरन कानून है उसको लेकर लगातार विरोध देखने में मिल रहा है यहां गॉलेर के आसपास के जितने भी हाईवे है उन हाईवे पर लबी लबी वानों की कतार है यह गॉलेर का अंतरराज जी बस अड़्डा है इस बस स्टेंड से साड़े 500 से ज़्यादा यातरी बसे रोजाना चलती है लेकिन ही टेंडरन कानून के विरोध में यहां पूरी तरह से ट्रांस्पोर्टरोंने हरताल कर रखी है और इस हरताल की वजह से पूरे इलाके में आप देख सकते है कि बसे पूरी तरह से बसों के पईये थवे हुए मैं और इस मिलाके में जहां बसों की चहल लोती यहां यात्रियों की चहल लोती जय ह accompany उनकी और मुसीबत नंकी और उस CCPャनिये खड़िए सब्सकिन का na लेकिन अगर इसी तरह से ट्रकों के टेंकरों के पईये जाम रहते हैं तो आने वाले 48 घंटे में डीजल और पेट्रोल की भी किलत हो सकती है उससे परिशानिया हो सकती है इसके अलवा यात्री वाहन के चक्के थवे हुए है शहर के अगर देखें तो 12,000 से ज्यादा आटो भ बढ़ेगी अब इस हर्ताल के लंबे समय तक चलने से कहीं न कहीं ना सिर्फ यात्रियों की मुसाफिरों की परिशानिया बढ़ेगी बलकि आने वाले समय में डीजल पेट्रोल की किलत होगी इससे और दोनों ही तरफ सुशील परिशानिये किसी भी तरफ ऐसा नहीं है कि को परिशानिये में भी जो ड्राइवर यूनियन है उनसे द्वारा हर्ताल किये गया है और आज आप देख सकते हैं कि मेरे पिशे इतनी बड़ी संख्या में यह जो ड्राइवर है यह अपने वहानों के पईये ठाम कर यह प्रदर्फन कर रहे हैं और लगतर ना केवल बस ड्र यूरो के लिए यह कानून जो है काला कानून साबित हो रहा है क्योंकि जिस तरह की तंखा इनकी रहती है साथ से आठ हजार रुपए इनकी सेलरी रहती है उसके बाद दस साल के सजय का प्रदर्फन है जो 7-8 लाग रुपए का जुर्माना है वो इनके लिए कही न कहीं कारण की तड़कों पर उतर कर यह प्रदर्फन कर रहें कुछ ड्राइवर हमारे साथ हैं हम पूछेगे की पूरा प्रदर्फन है यह जो कानून है वो बिल्कुल गलत है इसमें जायवर लोग चला ही नहीं पाएंगे अगर एक्सिडेंट होता है अगर जायवर भगेगा न कानून को गलत बता रहें कुछ और लोग हैं उनसे जाना चाहेंगे कि पूरा प्रदर्फन आप लोगों करें सब्सक्राइब बात बोला हुआ सब्सक्राइब बोलना प्सक्राइब से निया मुद्ध रुपिया लगी बोला थी और दस साल के सजा बस सरकास यह पूछना च अगर हमरे पास दस लाक रुपे पैसा रेकी तक हम गाड़ी चला है कोशी चरते हैं अगर हमरों में रुकत होते तो उपर का प्रावधान करें सरकार आप लोग को प्रदर्फन किस से रहे कब तक रहेंगी यह जब तक नहीं होगा हम लोग यह मत्विश्काना करतें काला का अनुन जब तक वापिस नहीं होई जब तक एक रही हितर पर अंदोरी जारी है तो आप देख सकते हैं कि जो ड्राइवर है यूनियन संग है इनका जो प्रदर्फन है वो लगतर जारी है और आज लगभग सभी वहानों के जो पहिये हैं वो समय हुए है जिससे कहीं ने कही लोगों को आवगमन में काफी परिसानियों का सामने करना पड़ रहा है और ये परिसानी लगभग दो तिन दिन और रहेगी ऐसा लग रहा है क्योंकि तीन दिनों को ही अल्टीमिटम दिये गया जिस तरह के हर्ताल की बात है लेकिन जो यहां प्रदर्फन का रही है उनका क पवन पेट्रोल पंप है शायद आपके पीछे यहां पर भी क्या लोगों को इसी बात का डर कि पेट्रोल की किलत होगी बिल्कुल लवंतिका जवलपुर में भी तस्वीरे जो बता रही है वो यही बता रही है कि लोगों के मन में डर है कि पता नहीं कितने दिनों तक यह हरताल चलती है और अगर पैटूल पंपों में पैटूल खत्म हो गया तो फिर उनका क्या होगा क्योंकि नौकरी धंदा व् कि कल भी ऐसी ही तस्वीर हमने देखी थी कि जब पैटूल पंपों में लोगों की भीर लगी हुई थी तो जो कानून सरकार ने बनाया है वो कानून बनाया है हादसों को रोकने के लिए यानि समझा जा सकता है कि कानून पहले भी था लेकिन इस बार सक्ती बढ़ाई गई ह जर्माना बढ़ाए गया है सजा का प्रावदान बढ़ाए गया है और यह उस स्थिति में है कि जब एक्सिडेंट होता है तो जैसे पहले एक्सिडेंट होने के बाद में कानून की प्रोसीडिंग होती थी कोट में केस चलता था वैसा ही इस बार होगा लेकिन लोगों के मन में डर ये है किस बार सीधे सजा हो जाएगी तो कहीं न कहीं इस कानून का विशलेशन करना और लोगों को समझना जरूरी है ताकि इस तरह की स्थिती ना बने फिलहाल पैट्रोल पंपों में जो भीड लगी हुई है उसके बाद पैट्रोल पंप संचालकों का जो अभी तक कहना रहा है वो यही है कि हमारे पास परियाप्त है लेकिन कितना परियाप्त है कितने लोगों को वो अफूर्तिकर पाएंगे ये कहना मुश्किल है हमारे साथ लोग भी मौजुद है जाने की कोशिश करेंगे क्या बजा है इतनी भीर क्यों है क्या डर है अप लोग है सुनने को मिला है कि कोई हर्डाल मच्ची है जिसकी बजह से इतनी पैटरोल नहीं मिल रही अब सुने तीन तारी को मिलेगा पैटरोल तो अब कहीं अगर पिक्निक बनाने जाना तो कैसे बनाएंगे यह नए साल पर जो जश्यू का माहौल रहता था वो भी फीका हो रहा है मैं क्या कहें पेट्रोल की किल्लत हो सकती है, क्या आपको भी लगता है कि पेट्रोल नहीं मिलेगा? गाडियां नहीं आ रहे हैं प्रोटेस्ट करना सुरू किया है और जो बसे हैं करीब 500 से अधिक बस जो जिले से संचालित होती थे अलग-अलग ब्लाक मुक्याले में जाते थे अलग राज में जाती थे उनके पहिया थम चुके हैं और हजारों की संक्या में आज सुबा पांट बजे से लेकर करीब 6 संकारी घीटर-एंड मामले के नए कानून को लेकर लगतार ये बता रहे थे कि ये काला कानून है और जो चालक है उनके लिए एक खत्रा है कि जिसतरह से हाथसे होते हैं वो कहीं बता करकर के नहीं आते और अगर हाथसे के बाद अगर हम वहां पर रुख जाते हैं तो उनकी जान को भी खत्रा रहता है और जिस तरह से जो सजा का प्रवदान ने कानून में बताये गए हैं और इसके साथ ही जो जुर्माना की जो रकम है वो 7 लाग रूपे है तो ये इतनी बड़ी रकम है और 20 कोपरें